सुदेंट बैकी इर्थी परोहाथ 10th English की क्लास में आपका बहुत स्वागत करती हूँ और बच्चों आज हम आपकी जो textbook है first flight उसके अंतरगा जो पोम है जिसका नाम है fog उसको आज हम समझेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की पोम इसका नाम है fog, fog याने ढून्दे या कोहरा fog, the fog comes on little cat feet, it sits looking over harbor and city, on silent hunches and then moves on written by Karl Sandberg और इसको लिखा किसमें fog को? Karl Sandberg ने लिखा तो क्या कहते हैं? जो fog या जो कहरा है, जो धुन्द है, वो कैसे आता है? एक छोटी बिल्ली के पैरों की तरह मतलब जैसे जब बिल्ली आती है तो आपने कभी उसकी आहट नहीं महसूस की होगी तो वो बहुत धीमे पाउं, बहुत दबे पाउं आता है और बैठ जाती है बंदरगाह और शहर के आसपास और वहां से वो हॉंचिस मतलब कंधे ऐसे उचका करके देखती है और उसके बाद गुतनों के बल बापस चली जाती है इसका मतलब जो फॉग है किसी एक बिल्ली की तरह आता है दबे पाउं जिसकी आहट सुनाई नहीं देती और आकर के वहां से वो पूरी सिटी और बंदरगाहों को देखता है और फिर बापस चला जाता है तो बच्चो ये थी आपकी पॉर्म फॉर्म नेक्स्ट पॉर्म हम डिसकस करेंगे अगले वीडियो में थैंकि बच्चो